हेलो, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब? मैं हूं मनीषा कौशिक और आपसे बात करूंगी कि इस वीक सितारों ने आपके लिए क्या खास प्लान किया है। तो आइए जानते हैं weekly horoscope for this week, यानी कि from nineteenth of December to twenty fifth of December.
Aries यानी मेष राशि वालों के लिए क्या है खास? इस वीक की शुरुआत कुछ नए चैलेंजेस के साथ नजर आती है जो अनएक्सपेक्टेडली आपके सामने आएंगे। अब इन चैलेंजेस का सामना कैसे किया जाए फोकस रहकर, तो अपने टारगेट पर अपना निशाना जो है, यानी आपकी जो भी आपके गोल्स हैं उन पर आप जब तक अपना फोकस नहीं बनाएंगे आपको प्रोफेशनल सक्सेस मिलते हुए नहीं नज़र आती। घरेलू ज़िंदगी की बात करें तो मैरिज सेरेमनी या तो किसी आपके यंगर सिबलिंग की या घर में किसी एलिजिबल फैमिली मेम्बर की शादी की बात जो है वो आगे बढ़ती हुई नज़र आती है। अगर आप ऑलरेडी एक रिलेशनशिप में हैं तो अपने रिलेशनशिप को थोड़ा समय देना सीखिए, और अगर कुछ समय से समय नहीं दे पा रहे हैं तो इस वीकेंड पर, आने वाले वीकेंड पर एक दूसरे के साथ कोई प्रोग्राम ज़रूर बनाएं। कुछ समय जब सिर्फ एक दूसरे के साथ बिताएंगे तो ये अंडरस्टैंडिंग और मजबूत हो जाएगी। अपनी लाइफस्टाइल चॉइसेस को लेकर भी कुछ डिसिप्लिन लाने की ज़रूरत है, उनमें कुछ ना कुछ बदलाव करना होगा अगर सेहत को अच्छा रखना चाहते हैं तो। ट्रैवलिंग आप में इनर पीस लेकर आएगी, तो आपको अगर नेचर के साथ कनेक्ट करना है या खुद के साथ भी कनेक्ट करना है तो आपको इस वीक कोई ना कोई ट्रैवल रिलेटेड प्रोग्राम ज़रूर बनाना चाहिए। जो लोग घर बदलने के बारे में सोच रहे हैं, हो सकता है उनके प्लान में थोड़ी तब्दीली भी हो। किसी को पैसा उधार दिया था तो जल्दी उसे वापस रिसीव करने की एक्सपेक्टेशन तो नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अभी उनका शायद मूड ना हो, या ये कहिए कि आपके पैसे का घर वापसी का भी मूड नहीं नज़र आ रहा। कहीं ना कहीं आपकी सेविंग्स भी इस वीक अफेक्ट होते हुए नज़र आ रही हैं, तो अगर कोई बड़ी पेमेंट करनी है तो उसके लिए फंड्स को मैनेज करके चलना ज़रूरी होगा। स्टूडेंट्स के लिए भी मुझे थोड़ा समय मुश्किल नज़र आ रहा है, इसलिए हार्डवर्क के को कॉम्प्रोमाइज़ आपको नहीं करना चाहिए। इस वीक आपका लकी नंबर रहेगा बाईस और लकी कलर रहेगा टर्कोइज। टॉरस यानी वृषभ राशि वालों के लिए क्या है खास? इस वीक आप जिंदगी के एक नए सफ़र की शुरुआत करेंगे जो सिर्फ सक्सेस ही नहीं बल्कि फेम भी आपकी ज़िंदगी में ज़रूर लेकर आएगा। आपके बॉसेस आपको एक्स्ट्रा काम दे सकते हैं, एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दे सकते हैं जो आप हैंडल ज़रूर कर लेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं वर्क स्ट्रेस भी बढ़ता हुआ नज़र आता है। हाँ, एक बात का खास ध्यान रखिएगा कि अगर अपनी टॉप नॉच लीडरशिप के साथ काम करने का मौका मिलता है तो आपको ये अपॉर्चुनिटी ज़रूर ग्रैब करनी चाहिए, because आप में आपके आगे आने वाले फ्यूचर को निखारने के लिए ये अपॉर्चुनिटी काफ़ी बड़ा रोल प्ले करेगी। फाइनेंशियल फ्रंट की बात करें तो कभी प्रॉपर्टी या लैंड में आपने पास्ट में कभी इन्वेस्ट किया हो तो अब वहाँ से गेन्स आने का मौका नज़र आ रहा है। बच्चे बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करना ज़रूरी होगा। इनफैक्ट बच्चों की वजह से ही जो ये वीक का कुछ लोगों को डल नज़र आ रहा होगा उसमें ऑटोमेटिकली स्पार्क और एक लाइट मूड जो है आपका वो बन जाएगा। कुछ लोगों के लिए स्पेशली अगर किसी प्रोजेक्ट रिसर्च से जुड़े हुए काम कर रहे थे या कोई प्रेस्टिजियस प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे तो अचीवमेंट्स भी नज़र आती हैं। रोमांस आपकी ज़िंदगी में दस्तक दे रहा है और अगर आप सिंगल हैं तो आपको किसी के इशारों को ज़रूर समझना चाहिए। फिटनेस फ्रंट पर कुछ नया करने की ट्राई कर रहे हैं तो आपकी ओवरऑल हेल्थ में सुधार ही लेकर आएगा। सोलो ट्रैवलिंग अवॉइड करनी चाहिए। आ, कोशिश कीजिए कि किसी दोस्त या किसी रिश्तेदार का साथ लिया जाए अगर आप कहीं लंबे ट्रैवल पर जाना चाहते हैं तो। आ, घर पे कंस्ट्रक्शन या रेनोवेशन का प्लान कर रहे थे तो बिल्कुल प्रोसीड कर सकते हैं क्योंकि सब काम एज पर स्केड्यूल कंप्लीट हो जाएगा। इस वीक आपका लकी नंबर रहेगा वन और लकी कलर रहेगा गोल्डन। जेमिनाई यानी मिथुन राशि वालों के लिए क्या है खास? ये वीक काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज़ लेकर आएगा ताकि आप अपने कैपेबिलिटीज़ के बिहाफ पर एक्सेल और शाइन कर सकें। कुछ लोगों के लिए एडवांसमेंट कोर्सेज नज़र आ रहे हैं ताकि अपने कंपेटिटर से, अपने राइवल से आप एक कदम आगे रह सकें। कि यानी कि स्किल एनहांसमेंट के लिए ये वीक काफ़ी अच्छा है और अगर ऐसा कुछ माइंड में चल रहा था तो आपको पक्का आगे बढ़कर वो कोर्स ज़रूर करना चाहिए। वर्क प्लेस पर कुछ लोगों के बोनस मिलने की या रिवॉर्ड्स मिलने की सितारे इशारा भी कर रहे हैं। गुड मनी मैनेजमेंट आपके लिए अपने बजट को स्ट्रेच करने में हेल्प करेगी अगर कुछ ज़रूरी या कुछ बड़ा खरीदना चाहते हैं तो। अपने क्लोज पर्सनल रिलेशनशिप में को आ, अच्छा रखने के लिए, अपने उनमें जो बॉन्ड है वो स्ट्रेंथन करने के लिए आपको उनसे मिलना जुलना ज़रूरी होगा। स्पिरिचुअल हीलिंग आ, मदद कर सकती है उन लोगों को जो ऑफ लेट बहुत लो महसूस कर रहे हैं या जिनके मूड स्विंग्स बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, तो अपने आप को स्पिरिचुअलिटी की ओर अपना रुझान बढ़ाइए ताकि इस अननेसेसरी स्ट्रेस से आप रिलीव कर सकें और रिलैक्स महसूस कर सकें। फिजिकल एक्टिविटी करना भी इस वीक बहुत ज़रूरी होगा। अपने रोमांटिक रिलेशनशिप को इमोशनली फुलफिलिंग रखने के लिए अपनी प्रेजेंस को बनाए रखिए और अपनी अवेलेबिलिटी को भी स्ट्रॉन्ग कीजिए। लॉन्ग ट्रिप्स इस वीक आपको नहीं लेने चाहिए। हाँ, छोटे मोटे आसपास के ट्रिप हैं या जर्नीज आपको करनी पड़ती हैं तो उनकी मनाही नहीं है। घर में किए गए अब जो कुछ छोटे मोटे चेंजेस हैं स्पेशली इंटीरियर्स को लेकर, आपके फैमिली मेम्बर्स आपके आइडियाज़ को लेकर काफ़ी सपोर्टिव रहेंगे और अप्रिशिएट भी करेंगे। इस वीक आपका लकी नंबर रहेगा टू और लकी कलर रहेगा लाइट ग्रे। कैंसर यानी कर्क राशि वालों के लिए तो काफ़ी अच्छा समय नज़र आ रहा है ये। इस वीक आपकी लीडरशिप क्वालिटीज़ आपको एक ट्रेंड सेटर बना सकती हैं, इसलिए अपनी एनर्जी को, अपने एंथुजियाज्म को ज़रूर बरकरार रखिए क्योंकि प्रोफेशनल फ्रंट पर ये आपको आगे ज़रूर लेकर जाएंगे। ये भी कह सकते हैं कि सपनों को पूरा करने का समय है ये। एक लुक्रेटिव इन्वेस्टमेंट स्कीम आपके सामने आ सकती है, लेकिन बहुत जल्दबाजी में आगे ना बढ़ें वरना कहीं ना कहीं लॉसेस के भी चांसेस नज़र आ रहे हैं। सूझबूझ के साथ और किसी एक्सपर्ट सलाह के साथ ही अपनी हार्ड अर्न्ड मनी को इन्वेस्ट करें।
आपके घर में या एक्सटेंडेड फैमिली में या फ्रेंड्स में कुछ ऐसे लोग हो सकते हैं जिनका बिहेवियर आपको बहुत ज़्यादा समझ नहीं आ रहा, या ये कहिए कहीं ना कहीं नेगेटिव इन्फ्लुएंस आपके ऊपर आ रहा है। उन लोगों से या तो दूरी बनाए रखें या इन सिचुएशन से दूरी बनाए रखें अगर आप अपनी पॉजिटिविटी को इस वीक बरकरार रखना चाहते हैं तो। आपके रिलेशनशिप में इस वीक आप इंटीमेसी और पैशन को बढ़ते हुए नजर आए आपको महसूस होगा। उसके साथ साथ एक दूसरे में कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। वेदर रिलेटेड एलर्जीज कुछ लोगों को परेशान कर सकती हैं, तो इसलिए अलर्ट रहना, अटेंटिव रहना ज़रूरी होगा और पहले ही प्रिवेंटिव केयर शुरू कर दें। स्टूडेंट्स जो किसी और यूनिवर्सिटी में, अब्रॉड या इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया था, उनके लिए भी अच्छी खबर आने के योग बन रहे हैं towards the second half of the week. इस वीक आपका लकी नंबर रहेगा इलेवन और लकी कलर रहेगा पिंक। लियो यानी सिंह राशि से आपने सुना होगा कि सब्र का फल मीठा होता है और इस इसी मीठे फल का स्वाद आपको इस वीक चखने को ज़रूर मिलेगा जब आप अपने गोल्स को अचीव कर पाएंगे। आप में से कुछ लोग ओवरसीज़ ट्रैवल करने का आपको मौका भी मिल सकता है, नए किसी नए प्रेस्टिजियस प्रोजेक्ट पर काम करने का मौका भी मिल सकता है। गेन्स जो हैं वो आगे आने वाले समय में भी मेंटेन रहें, इसलिए अपने फाइनेंसेस को अच्छे से मैनेज करके चलने की ज़रूरत होगी। किसी को पैसा उधार दिया था तो अब उसके वापस आने का समय ज़रूर नज़र आ रहा है। ओवरऑल कुल मिलाकर अगर आपकी फाइनेंशियल ग्राफ की बात करें तो ग्राफ आपका बढ़ता हुआ तो नज़र आता है, पर साथ ही साथ सितारे कहते हैं कि अपने फाइनेंसेस को कंसोलिडेट करने के बारे में भी आपको सोचना चाहिए। कुछ रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ में ज़रूर पार्टिसिपेट करना चाहिए ताकि जो ये स्ट्रेस दिन प दिन आप पर बढ़ता जा रहा है उसे आप रिलीव भी कर सकें। आ, आप योगा या कोई माइंडफुल एक्सरसाइजेज जो है अच्छा इम्पैक्ट लेकर आएंगी। आप में काफ़ी पॉजिटिविटी का, आप अपने अंदर जो है वो भरपूर पॉजिटिविटी महसूस कर पाएंगे। लेकिन फिर भी अगर थकान महसूस होती है तो सोना या मसाज सेशन आपको रिजुवनेट करने में आपकी मदद करेगा। रोमांटिक फ्रंट की बात करें तो जो लोग लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हैं उन्हें एडजस्ट करना जो सिचुएशंस के अकॉर्डिंगली थोड़ा सा मुश्किल नज़र आ सकता है। म्यूचुअल ट्रस्ट को बना के रखिएगा, तभी आप अपने रिलेशनशिप में ये स्टेबिलिटी को मेंटेन कर पाएंगे। आपका पैक्ड स्केड्यूल शायद आपको अपनी फैमिली के साथ बहुत ज़्यादा समय बिताने का मौका ना दे, लेकिन करना क्या है, जितना भी समय मिलता है उनको स्पेशल ज़रूर महसूस कराना चाहिए आपको, ताकि ये कनेक्ट जो है, ये बॉन्ड जो है वो कहीं अफेक्ट ना हो। इस वीक आपका लकी नंबर रहेगा नाइन और लकी कलर रहेगा सैंडी ब्राउन। अब बारी है वर्गो यानी कन्या राशि की। आपका ये वीक एडवेंचर्स और थ्रिल से भरा हुआ रहेगा। आप में से कुछ लोग नई जगहों को एक्सप्लोर करेंगे, वहीं कुछ लोग अपनी रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटीज़ को भी मौका देंगे अपने प्रोफेशन में या अपने बिजनेस में नई चुनौतियों को सामना करते हुए। प्रोफेशनल फ्रंट की अगर हम बात करें तो एडिशनल प्रोजेक्ट्स, एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ यानी कि आपका कार्यभार, आपका वर्कलोड बढ़ते हुए नजर आ रहा है। लेकिन अच्छी बात यह है कि लाइमलाइट भी लेकर आएगा ये वर्कलोड।
फाइनेंशियल पोजीशन की बात करें तो रिमार्केबली ब्राइट होता हुआ समय नज़र आ रहा है, स्पेशली ऑफ लेट जो आपने थोड़ी चीज़ों को स्लो महसूस किया है, अब कहीं ना कहीं से रुका हुआ धन आपको ज़रूर मिलता मिलेगा। जो लोग सिंगल हैं और अभी तक रिलेशनशिप में जो है वो बहुत ज़्यादा स्टेबल नहीं हो पाए हैं, उनके लिए अच्छी खबर ये है कि आपका न्यू फाउंड लव या जिनसे अभी बातचीत चल रही है उनसे आप रिलेशनशिप को की स्टेबिलिटी जो है वो एक्सपेक्ट ज़रूर कर सकते हैं। Misunderstandings on the family front, उनको भी क्लियर आउट करने के लिए first half of this week will be quite fruitful. Medical advice ज़रूर लेकर चलें, स्पेशली अगर आप किसी चीज़ को लेकर परेशान हैं। सेहत के फ्रंट पर आ, बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंटल आपको होकर नहीं चलना चाहिए। अपने कंपेटिटर्स को आप आ, से अच्छा आप परफॉर्म कर पाएंगे ऑन the academic front, तो यानी कि स्टूडेंट्स के लिए भी ये वीक काफ़ी रीजनेबली अच्छा रहेगा। इस वीक आपका लकी नंबर रहेगा टू और लकी कलर रहेगा लाइट ब्लू। लिब्रा यानी तुला राशि वालों के लिए बेहतरीन वीक नज़र आ रहा है, क्योंकि आप जो है वो लाइमलाइट में रहेंगे अपने सोशल सर्कल में भी और प्रोफेशनल सर्कल में भी। आप में से कुछ लोग नए लोगों से मुलाकात कर सकते हैं, आपके नए पुराने कनेक्शंस भी रिवाइव हो सकते हैं या फिर नए लोगों से नए कनेक्ट भी बन पाएंगे इस वीक। जो लोग सिंगल हैं उन्हें अचानक से आ, किसी ऐसे शख्स से उनकी मुलाकात हो सकती है, भले वो ट्रिप पर हो या किसी मीटिंग में उनसे मुलाकात हो, जिनसे प्यार की गाड़ी धीरे धीरे आगे बढ़ सकती है। कोई चेंजेस आप इस वीक प्लान कर रहे हैं अपनी प्रोफेशनल ज़िंदगी से जुड़े हुए, तो आपको वहाँ बेनिफिट ज़रूर होगा। जो लोग बिजनेस एक्सपेंशन के बारे में सोच रहे हैं वो अपने आइडियाज़ को परफेक्टली एग्जीक्यूट कर पाएंगे। रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ में थोड़ा सा समय ज़रूर बिताएं, स्पेशली जहाँ तक आपकी फैमिली लाइफ का सवाल है, तो जितना समय, भले वो छोटी सी गेम हो या फिर साथ बैठकर मूवी देखना हो, आप जितना समय अपनी फैमिली को दे पाएंगे, एक आपसी अंडरस्टैंडिंग और बॉन्डिंग जो है वो इम्प्रूव होनी शुरू हो जाएगी। आप में से कुछ लोग ट्रैवल प्लान्स को छोटे you know short notice पे उन्हें ट्रैवल करना पड़ सकता है, स्पेशली अपनी सिटी से कहीं दूर जाने का मौका भी मिल सकता है, लेकिन ये एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहेगा। आ, कोई पुरानी सेहत से जुड़ी हुई परेशानी भी दोबारा रेकर कर सकती है और कुछ समय के लिए आपको अनकंफर्टेबल भी कर सकती है, इसलिए सेल्फ मेडिकेशन अवॉइड कीजिए और अगर ऐसी परेशानी होती है तो डॉक्टरी सलाह लेनी ज़रूरी होगी। इस वीक आपका लकी नंबर रहेगा एट और लकी कलर रहेगा वाइट। स्कॉर्पियो यानी वृश्चिक राशि वालों के लिए क्या है खास? इस वीक आप अपने टैलेंट, अपने इंटेलेक्ट से जो भी जिस भी काम में आप सक्सेस पाना चाहते हैं आप ज़रूर अचीव कर पाएंगे। आप में एक खूबी है कि आपको काम करना भी आता है और करवाना भी आता है, और इस वीक इन दोनों टैलेंट्स के साथ साथ आपकी तारीफ भी आपको मिलते हुए नजर आती है, specially on the social front. आपके लव्ड वंस आपकी सक्सेस को सेलिब्रेट करने के मूड में होंगे, तो इसलिए अवेलेबल ज़रूर रहिएगा।
साथ ही साथ घर पे अच्छा माहौल नज़र आता है, तो आप घर वालों से घर वालों से कुछ बात डिस्कस करना चाहते थे या अपनी कोई बात मनवाना चाहते थे तो इस वीक उस बात को उनसे डिस्कस करने के लिए समय काफ़ी अच्छा है। जो लोग हेल्थ कॉन्शियस हैं उन्हें आ, वो अपने आप को किसी अच्छी फिटनेस, किसी रेगुलर फिटनेस क्लास में एनरोल करने के बारे में सोच सकते हैं। पॉजिटिविटी को अपनी लाइफ में ज़रूर मेंटेन करके रखना चाहिए, वो आपकी मेंटल और इमोशनल हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। रोमांटिक फ्रंट पर आपकी केयरिंग नेचर आपके पार्टनर को आ, जो है वो काफ़ी प्रभावित करेगी। इनफैक्ट आपके आप में आप दोनों में अच्छी इमोशनल अंडरस्टैंडिंग भी बनते हुए नज़र आ रहे हैं। वर्क प्लेस पर second half of the week में कहीं ना कहीं चैलेंजिंग सिचुएशन ज़रूर नज़र आती है, जहां कुछ कन्फ्रंटेशंस का आ, सामना करना पड़ सकता है। आ, हो सकता है आपके सीनियर कलीग्स भी ऐसे मामलों में इंटरवीन करना, उन्हें भी इंटरवीन करना पड़े। इन्वेस्टमेंट अगर करना चाहते हैं तो लॉन्ग टर्म स्कीम्स में सोच विचार कर कीजिएगा, समय बहुत अच्छा नहीं नज़र आ रहा। इनफैक्ट अपने होमवर्क को बिल्कुल अधूरा मत छोड़िएगा। इन्वेस्टमेंट से जुड़ा होमवर्क इस स्टेज पर होना बहुत ज़रूरी है। इस वीक आपका लकी नंबर रहेगा वन और लकी कलर रहेगा ऑरेंज। Welcome back और बात करेंगे सैजिटेरियस यानी धनु राशि की। ये एक सक्सेसफुल वीक नज़र आता है। सक्सेसफुल इसलिए कह रही हूँ क्योंकि इस वीक आप जिस भी काम में हाथ डालेंगे वो काम कंप्लीट होता और सक्सेसफुली कंप्लीट होता नज़र आ रहा है। इनफैक्ट अगर कोई ग्रोथ आप अब तक महसूस कर रहे थे कि चीज़ें अटक गई थी या स्टैग्नेट हो गई थी या आपकी सिचुएशंस में बहुत ही सैचुरेशन आप महसूस कर रहे थे, तो अब इन सब से आप आगे बढ़ पाएंगे। इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से या फाइनेंसेस के पॉइंट ऑफ व्यू से मल्टीपल ल्यूक्रेटिव ऑप्शंस आपको नज़र आएंगी जो कि आगे आने वाले समय में आपके बंद रास्ते भी खोलेंगी और साथ ही साथ सेविंग्स में भी आपकी हेल्प करेंगी। प्रोफेशनल फ्रंट पर भी नई अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हुई नज़र आ रही हैं, तो इसलिए जो लोग जॉब चेंज करने के बारे में काफ़ी डेस्परेट महसूस कर रहे थे तो उनके लिए तो अच्छा समय है ही। पेंडिंग इंक्रीमेंट आप में आप में से कुछ लोगों को मिल सकता है। साथ ही साथ स्पेकुलेशंस के लिए भी ये समय अच्छा है। तो अगर स्टॉक मार्केट में इंटरेस्ट रखते हैं तो आपके लिए रिटर्न्स अच्छे और फ़ायदेमंद ज़रूर होंगे। अननेसेसरी रिस्क लेने से बचना चाहिए। कैलकुलेटेड रिस्क अगर लेंगे तो वो आपके लिए आने वाले समय में गेन ज़रूर लेकर आएंगे। घर पर कुछ टेंस माहौल हो सकता है। हो सकता है आपके लव्ड वंस आपकी किसी पुरानी बात से नाराज़ हों, खफा हों, तो इसलिए उन्हें मनाना कैसा है, थोड़ा बहुत तो आपको मेहनत ज़रूर करनी होगी। सिंगल्स के लिए अच्छा समय है, किसी इंटरेस्टिंग इंसान से मुलाकात हो सकती है। प्रॉपर्टी से जुड़े हुए कोई भी काम जल्दबाजी में नहीं होने चाहिए। कोई कमिटमेंट अगर करनी है, स्पेशली रिटन कमिटमेंट अगर करनी है प्रॉपर्टी से जुड़े, तो डॉक्यूमेंटेशन पर खूब ध्यान देने की ज़रूरत होगी। कहीं ना कहीं कुछ लूप होल्स आगे आने वाले समय में अदरवाइज़ परेशान कर सकते हैं।
सेहत के फ्रंट पर कुछ डिस्कम्फर्ट ज़रूर नज़र आता है, लेकिन अगर अपनी आ, अगर ऑलरेडी मेडिकेशन पे हैं तो उसे डिसिप्लिन अपना मेंटेन करके चलिए। कोई भी लापरवाही सेहत के फ्रंट पर अच्छी नहीं होगी। एक एडवेंचर ट्रिप भी काफ़ी मेमोरेबल बन सकता है अगर आप उसमें सीरियसली पार्टिसिपेट करें तो। इस वीक आपका लकी नंबर रहेगा सेवनटीन और लकी कलर रहेगा लैवेंडर। कैप्रिकॉर्न यानी मकर राशि वालों के लिए सितारे कहते हैं कि इस वीक अपनी एनर्जी को सही दिशा में, you know correct direction में चैनलाइज करना बहुत ज़रूरी होगा, specially on the professional front, क्योंकि ये आपके आसपास वालों के साथ एक अच्छी रैपो बिल्ड करने में आपकी मदद करेगा। सब काम खुद से करना ज़रूरी नहीं है, काम को डेलीगेट करके सुपरवाइज करना इस वीक ज़रूरी होगा। फाइनेंशियल गेन्स नज़र आ रहे हैं। स्पेकुलेशंस में स्पेशली अगर आप इंटरेस्टेड हैं, स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते रहते हैं तो वहाँ से सरप्लस मनी ज़रूर नज़र आ रही है। आप में से कुछ लोग नया व्हीकल खरीदने के बारे में भी सोच सकते हैं या फिर कोई लग्जरी आइटम जो आपने अभी तक प्लान किया था अब वो घर भी आ सकती है। बात करें आपकी प्रॉपर्टी की, घर की, घर से जुड़े सपनों की, तो सब चीज़ें इस वीक पूरे होते हुए नज़र आ रही हैं। फैमिली फ्रंट पर भी कोई डिफ़िकल्ट सिचुएशन आप आराम से नेविगेट कर लेंगे। अपने सोशल इनिशिएटिव्स सोशल फ्रंट पर लेने ज़रूरी होंगे, मन करे या ना करे। अगर किसी पार्टी का इनविटेशन है तो वहाँ आपको ज़रूर अपनी प्रेजेंस दिखानी चाहिए, because आपकी सोशल एक्टिविटीज़ को या सोशल लाइफ को एक्टिव रखना इस वीक काफ़ी ज़रूरी होगा। अपने रिलेशनशिप स्टेटस को पब्लिक तभी करें जब आप अपने पार्टनर को लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो, वरना चीज़ें बैकफायर भी कर सकती हैं। अपनी हेल्थ को लेकर भी आपकी चिंताएं जायज़ हैं, तो इसलिए सिर्फ चिंता नहीं करनी बल्कि अपनी सेहत के लिए क्या कर रहे हैं उसे भी अब प्लान करना शुरू कर देना चाहिए। किसी हिस्टोरिकल प्लेस पर या किसी धार्मिक स्थल की यात्रा भी इस वीक नज़र आती है और आपके लिए करना भी काफ़ी शुभ रहेगा। इस वीक आपका लकी नंबर रहेगा नाइन और लकी कलर रहेगा रोज़ी ब्राउन। एक्वेरियस यानी कुंभ राशि वालों के लिए अच्छी बात से शुरुआत करते हैं। इस वीक इंप्रूवमेंट्स नज़र आएंगी दोनों आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में। जो लोग नई जॉब की तलाश में हैं उन्हें अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं। इनफैक्ट फ्रेशर्स को भी नई अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो मिलती हुई नज़र आ रही हैं। आप में से कुछ लोगों को अपने करंट ऑफिस में या current career you know profile में ही नए प्रोजेक्ट्स पर काम करने का मौका भी मिल सकता है। कुछ चीज़ों को बिजनेस फ्रंट पर एक्वायर करने के लिए भी ये समय काफ़ी प्रॉमिसिंग नज़र आता है। सिर्फ अपनी इंस्टिंक्ट्स पर ध्यान रखिएगा और जहां आपको आपकी गट फीलिंग कहती है कि इस काम को करने से पॉजिटिविटी ज़रूर मिलेगी या इसमें सक्सेस ज़रूर मिलेगी, उन्हीं चीज़ों को अपनी प्रायोरिटी लिस्ट में रखिएगा।
अपने सिबलिंग्स के साथ आपकी अंडरस्टैंडिंग और रैपो अच्छी इंप्रूव होती हुई नज़र आ रही है। अगर आप सिंगल हैं तो किसी शख्स से आपको स्पेशल अटेंशन भी मिल सकती है। अब बात मुद्दे की ये है कि आप उन्हें वो अटेंशन दे पाते हैं या नहीं। वर्कआउट रेजिमेंट को दोबारा शुरू करने के लिए ज़रूरी होगा एक कॉन्फिडेंस और ज़रूरी होगा डिसिप्लिन। इन दोनों चीज़ों के साथ अगर आगे बढ़ेंगे तो सेहत जो है वो अच्छी आपको अच्छे अच्छे रिजल्ट्स जो है वो सेहत पर भी दिखने शुरू हो जाएंगे। रोड ट्रिप अगर लेना चाहते हैं तो अपनी पूरी तैयारी के साथ ही आगे बढ़िएगा। प्रॉपर्टी से जुड़े हुए वाद विवाद भी इस वीक सॉल्व होते हुए नज़र आ रहे हैं और आप में से कुछ लोग जो किसी न किसी लीगल बैटल में फंसे हुए थे तो वो चीज़ भी आपके फेवर में जल्दी आने वाली है। इस वीक आपका लकी नंबर रहेगा फिफ्टीन और लकी कलर रहेगा लाइट येलो। अब बात करेंगे आखिरी राशि पाइसेस यानी कि मीन की। आपकी इंडिपेंडेंट थॉट्स आपको रिकग्निशन एक बड़े प्लेटफॉर्म में लाने में ज़रूर आपकी मदद करेंगे। नए फिटनेस ट्रेनिंग प्रोग्राम भी अब आपकी सेहत में, आपकी बॉडी में पॉजिटिव इफेक्ट्स ज़रूर लाते हुए नज़र आ रहे हैं। आपके इमोशन ज़रूर इस वीक ऑल टाइम हाई रह सकते हैं, स्पेशली जहाँ तक लव लाइफ आपकी कंसर्न है। तो इतना इमोशनल होकर किसी भी रिश्ते की नींव को नहीं रखा जा सकता, ना ही उसकी नींव मजबूत की जा सकती है। आपके दिल में जो बात है उसे ज़रूर कहना सीखिए, यानी कि एक्सप्रेसिव होना ज़रूरी होगा इस वीक, तभी आप अपने आपसी कनेक्ट को मजबूत कर पाएंगे। छोटी मोटी चीज़ें, स्पेशली फैमिली में छोटी मोटी चीज़ें जो है वो किसी किसी आर्ग्यूमेंट को जन्म ना दें, इसलिए बेहतर होगा कि कोई बात किसी से कहनी भी है तो बड़ा ही लो प्रोफाइल रखकर और पोलाइटली कही जाए। दिल में बहुत ज़्यादा एक्सप्रेसिव या ब्लंट होना फैमिली फ्रंट पर इस वीक एडवाइजेबल नहीं है। अपनी पीस ऑफ माइंड को मेंटेन रखने के लिए थोड़ा समय अपने आप के साथ भी बिताना चाहिए। बात करें आपकी प्रोफेशनल ज़िंदगी की तो आपको अपना वर्कलोड इंक्रीज़ होता हुआ नज़र आएगा, एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ मिल सकती हैं। हो सकता है आपके पीयर्स में या आपके कलीग्स कुछ छुट्टी पे जाना चाहें जिनका काम भी आपको संभालना पड़े, तो इसलिए स्ट्रेस लेवल भी इंक्रीज़ हो सकता है। वर्क लाइफ बैलेंस जो है वो कहीं ना कहीं इम्बैलेंस हो सकता है। फाइनेंशियल एडवाइस अपने फ्रेंड्स से आ, ही लेना अच्छा आ, सही डिसीजन नहीं होगा, बल्कि उन लोगों से लेना चाहिए जिनका काम, कहते हैं ना जिसका काम उसको साजे, तो अगर फाइनेंशियल एडवाइस लेनी है तो उन्हीं लोगों से ली जाए जो प्रोफेशनली इस काम को करते हैं। यूं ही लेजरली ली गई एडवाइस शायद इस वीक आपके लिए फ़ायदेमंद ना साबित हो। कोई बड़ा डिसीजन लेना है तो अपनी गट फीलिंग, अपनी इंट्यूशन पर ज़रूर विश्वास करें, क्योंकि शायद कोई गलती होने से आपको आपकी इंट्यूशन ही इस वीक बचा सकती है। इस वीक आपका लकी नंबर रहेगा टू और लकी कलर रहेगा ऑरेंज। अब वक्त हो चला है आपसे इजाज़त लेने का, लेकिन इस वादे के साथ कि नेक्स्ट वीक फिर मुलाकात होगी और हम फिर से बात करेंगे आपके weekly horoscope के बारे में।